Welcome to my channel. तो आज के टैरो रीडिंग का टॉपिक है how your spouse propose you और उनकी किस तरीके की feelings रहेंगी, क्या मोमेंट्स रहेंगी। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप इस मैजिकल गेटवे से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप जो है पाइल नंबर टू को स्टार गेजिंग से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। पहला पाइल नंबर वन, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं वो आपको किस तरीके से propose करेंगे। आ रहा है एट ऑफ कॉइन्स, शुरुआत अच्छी हुई है, वर्गो की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है king of wands, Aries Leo Sagittarius की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है six of coins, Taurus Virgo Capricorn है। नेक्स्ट आ रहा है एम्प्रेस और नेक्स्ट है हमारे पास नाइट ऑफ वॉन्ड्स। ओके, कुछ और कार्ड्स भी देख लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है एग्जिस्टेंस, मैजिशियन का कार्ड आया, जेमिना एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ पेंटिकल्स, फिर से आया, ओके। नेक्स्ट आ रहा है ten of pentacles, we are the world. Next आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स, पार्टिसिपेशन, और नेक्स्ट आ रहा है इनोसेंस, सन का कार्ड आया, लियो एनर्जी है। चाहे आप मेल हो चाहे फीमेल, अपने जेंडर से रेजोनेट करना। ये पर्सन <clears throat> बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डालेंगे आपको, जो मतलब उन्होंने प्रिपेयर किया होगा आपका propose करने का तरीका या जो भी उनकी डेकोरेशंस है, उस आइडिया को सोचने में उन्होंने जो है बहुत सारी मेहनत करी होगी। और एक या दो दोस्त हो सकते हैं या उनके भाई बहन हो सकते हैं या कजन्स हो सकते हैं, किसी भी तरीके से उन्होंने भी जो है आ, इस पर्सन की जो है वो मदद करी होगी कि वो जो है प्रपोजल को पूरी तरीके से अच्छे तरीके से प्रेजेंट कर पाए और उस चीज़ को जो है लाइफ में आगे रिप्रेजेंट भी करे आपके सामने और इम्प्रेस भी कर पाए। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है कहीं ना कहीं आप ट्रैवल कर रहे होगे या किसी पार्टी में होगे, कुछ इस तरीके की सिचुएशन है। अब ट्रैवलिंग जो है वो बस में भी हो सकती है, एरोप्लेन में भी हो सकती है, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है उन्होंने जो है जो भी उनके आसपास के लोग होंगे, चाहे वो अनजान पैसेंजर्स ही क्यों ना हो, उनको भी जो है वो एक कम्युनिकेशन के थ्रू एक तरीके से कन्विंस करेंगे कि मुझे जो है यहाँ पे प्रपोजल देना है। और बहुत सारे लोग जो है वो बड़े ही खुशी के साथ उनका साथ देंगे। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी मुझे फील हो रही है। ये पर्सन जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशन भी जो है वो महसूस करते हैं और एडवेंचर भी उनके मन में रहता है आपके प्रति कि बड़ा ही एक्साइटेड वाला जो इंसान है या एक्साइटमेंट भरी पड़ी है कि मुझे जो है वो इस तरीके से propose करना है या ये होगा वो होगा इस तरीके से, ठीक है। अब मैं बताती हूँ कि ये किस तरीके से आपको propose करेंगे। मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है बहुत सारे लोगों के लिए ये लव मैरिज होगी या लव प्रपोजल होगा, इस तरीके से हो सकता है क्योंकि आप लोग काफी लंबे समय से एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में होगे, तो एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, एक अच्छा पैशनेट एनर्जी भी है और एक लगाव भी है। तो वो चीज़ यहाँ पे इक्वल गिव एंड टेक वाली एनर्जी है। ऐसा नहीं है कि वो एफर्ट्स नहीं लगा रहे हैं, आप उनके लिए इंपॉर्टेंस नहीं रखते या वो आपके लिए इंपॉर्टेंस नहीं रखते, ऐसा बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं है। मुझे यहाँ पे ये लग रहा है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि ट्रैवलिंग करते समय अब वो कोई भी मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है उस समय, या फिर जो है आप कहीं कोई पार्टी में हो, तो दोनों ही तरीके से आ, मतलब रेजोनेट करने की कोशिश करना। तो यहाँ पे मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि ये पर्सन जो है वो वहाँ पे एक बड़ा सा कोई बुके या फ्लावर इस तरीके का लेके आएंगे और आपको कोई अनजान व्यक्ति जो है वो देगा और या देगी, जो भी जेंडर हो, और वो जो है वो कहेंगे कि आप पूछोगे किसने दिया है, तो वो जो है आपकी तरफ जो है वो इशारा करेंगे कुछ इस तरीके से कि इस पर्सन ने दिया है। तो आप जो है वहां पे देखोगे क्यूरियोसिटी से कि इस तरीके से है। जैसे ही आप उसमें कुछ पढ़ना चाहोगे या उसमें कोई कार्ड होगा या कुछ भी लिखा होगा, जैसे ही पढ़ना चाहोगे तो वहां पे शिमर जो हो सकता है या फिर स्पार्कल होती है या वो क्या बोलते हैं उसे, अ, जो शादियों में या बर्थडे पे एकदम से फूटता है, क्या बोलते हैं I don't know, ठीक है। तो वो चीज़ जो है वो यहाँ पे मुझे ऐसा फील हो रही है कि वो जो है शिमर होगा या स्पार्कल होगा कुछ इस तरीके से। और सारे लोग जो है, चाहे अनजान लोग हो, अगर बस में हो या एरोप्लेन में हो, तो अनजान लोग भी आपके लिए क्लैप करेंगे, हूटिंग करेंगे, और अगर जानकार है फैमिली फंक्शन में हो या पार्टी में हो तो भी जो है वो इस तरीके से करेंगे। और वहां पे जो है थोड़े ही समय बाद जैसे ही आपको थोड़ा शौक सा लगेगा कि अरे ये क्या हुआ एकदम से, मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं सोचा था, तो आप जो है थोड़ा सा भावुक भी हो जाओगे। और तब तक जो है कोई ना कोई आपकी जो फेवरेट खाने की चीज़ है, चाहे वो मफिन्स हो, चाहे वो कुछ और हो, चाहे वो इंडियन टच में हो, कोई भी चीज़ हो, तो उसी के अनुसार जो है, जो उसके अनुसार ये जैसे मान लीजिए आपको पाव भाजी बहुत पसंद है, तो उसी का जो शेप का जो है वो केक सा आ जाएगा, या केक नहीं पसंद है, कुछ और चीज़ पसंद है या पाव भाजी <laughs> पसंद है, ठीक है, तो आपके लिए वो लेके आएंगे और साथ में जो है आपको एक रिंग दे रहे हैं या फ्लावर दे रहे हैं, कुछ इस तरीके से, और आप सबके सामने जो है वो आपको एक्सेप्ट करने की इच्छा रखेंगे। वो इस सेंस में ये करना चाहते हैं, क्योंकि मुझे यहाँ पे ऐसा फीलिंग आ रही है कि एग्जाम्पल्स जो है वो फूड से रिलेटेड आए तो आप फूडी हो सकते हो या आपको खाना पीने का बहुत ज़्यादा शौक हो। आ, और इस तरीके की चीज़ें जो ज़रूरी नहीं है कि आप रोज़ खाएं, लेकिन आपको जो पसंद है वो पसंद है। जैसे मैंने पाव भाजी का नाम ले लिया, ज़रूरी नहीं है जितने भी लोग सुन रहे हैं सबको पसंद ही हो, बट जितने भी लोगों को पसंद है या अपनी अपनी चॉइसेस होती है, पानी पूरी पसंद है या कुछ और पसंद है, छोले भटूरे पसंद है या कुछ और पसंद है, ठीक है, तो या केक ही पसंद है, मफिन्स पसंद है, डोनट्स होते हैं, बाकी सब चीज़ें हैं, तो उससे रिलेटेड कि वो आपके लिए स्पेशल चीज़ होगी, क्योंकि वो जो एक सिग्निफिकेंट है, जैसे ही आप लोगों ने शुरुआत करी होगी डेट करने की, तो आपने उसी ब्रांड का कोई वो बर्गर खाया हो या वहीं से जो है आपने पाव भाजी मंगाई हो, उस सेंस में जो है वो आपको रिमाइंड करवाएंगे। तो कुछ ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे फील होगी, बहुत ज़्यादा ये पर्सन एफर्ट्स लगाएंगे और आप खुशी से जो है वो महसूस, मतलब फूले नहीं समाओगे, और आपके लिए थोड़ा सा शौक भी होगा और खूब सेलिब्रेट करोगे आप लोग, और जो आपके कजन्स होंगे या जो भी लोग आसपास होंगे, और अगर अनजान लोग भी हैं आसपास तो वो पैसेंजर्स भी जो है वो बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे आप लोगों के सामने। तो यहाँ पे एक इनोसेंस वाली चीज़ भी लग रही है क्योंकि ये रिलेशनशिप जो है वो काफ़ी हद तक लंबा होगा, काफ़ी लंबे साल तक चला होगा, तो इसलिए जो है आप लोगों के लिए वो इमोशंस जो है वो इम्पोर्टेंस रखेंगे। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे महसूस हो रही है। और ये पर्सन जो है आपको एक पेडेस्टल पे तो हमेशा से ही रखते थे, लेकिन आज वो प्रूफ भी कर रहे हैं, तो थोड़-, दोनों जो है थोड़े से भावुक भी होंगे। कुछ ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है क्योंकि आप दोनों ने एक दूसरे को एज ए फैमिली मेंबर तो पहले से ही मान लिया था, लेकिन अब जो ये चीज़ हो रही है कमिटमेंट की साइकिल या लीगली जो है कमिटमेंट की साइकिल में आप आ रहे हो, तो इस चीज़ की खुशी जो है वो अपने आप में ही आ, मतलब एक अनोखी या एक्साइटमेंट से जो है वो भरी हुई होगी। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। तो पहला ये आया है, नेक्स्ट ये आया। यहाँ पे पीस रहेगी, पीसफुलनेस रहेगी और दिल जो है या मन जो है वो खुशी महसूस करेगा, रियल हैप्पीनेस। तो चलिए देखते हैं क्या आ रहा है। When you pass from this world, you take nothing with you but your soul and the memories you have shared with those you love. तो यहाँ पे यही चीज़ है कि आप दोनों के लिए जो है थोड़ा सेंसिटिव सा नेचर होगा और आप दोनों के लिए वो जो लव क्रिएट कर रहे हैं या मेमोरीज क्रिएट कर रहे हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। और नेक्स्ट आ रहा है the past is now behind you, release it and embrace new possibilities, a new path is now available to you, follow it with faith. यहाँ पे जो है जो पास्ट है वो जो है पीछे छूट गया है, अच्छा रहा है बुरा रहा है वो अलग चीज़ है, लेकिन अब जो है वो न्यू पॉसिबिलिटी और न्यू पाथ पे आप लोग जा रहे हो, एक न्यू बिगनिंग शुरू कर रहे हो। वही मैंने कहा कमिटमेंट साइकिल जो है वो शुरू हो जाएगी। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे life energy, the happy fairy of sunshine brings lots of life giving energy, she reminds you to shine your light and to reveal anything in the shadows that need to be healed. तो यहाँ पे मुझे ऐसा फील हो रही है कि ये स-, अ, गर्मियों में हो सकता है, ठीक है, और अगर किसी एक्सटेंड में जैसे ऑटम सीजन में भी है तो दिन में होगा, मतलब सनशाइन जो है वो रहेगी और आप भी अंदर से उसी तरीके से खिले खिले महसूस करोगे। और हो सकता है आपकी ड्रेस जो है वो गोल्डन कलर की हो, हालाँकि ज़रूरी नहीं है, कोई भी ड्रेस हो सकती है, गोल्डन या येलो टिंज हो, या फिर आपको येलो कलर पसंद हो तो उससे रिलेटेड भी कोई जो है चीज़ वो आपको ज़रूर देंगे। अगर आपको गोल्ड पसंद है तो वो शायद वो ही दे, ठीक है, तो ऐसी एनर्जी है। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे magical gateway, it takes courage and trust to venture into the unknown, yet it this is where the greatest rewards are. It's time to step boldly forward without looking back. तो यहाँ पे जो है मैजिकल गेटवे जो है आपकी लाइफ के लिए खुल रहा है, आप उसमें अंदर जा रहे हो या न्यू बिगनिंग स्टार्ट कर रहे हो। यहाँ पे भी यही चीज़ है कि एक जो गेट है वो जो है आप पास कर रहे हो और एक न्यू बिगनिंग में आप एंटर हो रहे हो और इस चीज़ की खुशी जो है वो आप दोनों के बीच में अपने आप छलकेगी। चलिए देखते हैं, कुछ मैसेजेस भी देख लेते हैं आपके लिए।
My feelings are getting better and deeper. Next आ रहा है आपके लिए a flower cannot blossom without sunshine and man cannot live without love. Next आ रहा है कॉल मी माई लव, वो आपसे बात करना चाहेंगे। और नेक्स्ट आ रहा है life without love is like a tree without blossoms और फ्रूट। तो यहाँ पे जो है लाइफ को क्रिएट करने की इच्छा है और इस तरीके की चीजें जो है आप दोनों के बीच में रहेगी। चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स। यहाँ पर एक मिरर आया है और यहाँ पे जो है एक आउल आया, आउल विद अ की आई है और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर है। तो जितनी भी चीज़ें फिक्स करने की ज़रूरत है या जो पेशेंस लगती है कि हम किसी को सरप्राइज दे रहे हैं तो उसके पीछे जो है वो काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी होती है, प्लानिंग प्लॉटिंग वो सब रहता है। फिर यहाँ पे समझदारी दिख रही है, दोनों ही वाइज पर्सन हो और काफ़ी एक दूसरे को समझते हो, अच्छाई भी और बुराई भी। तो उन सारी चीज़ों की जो feelings है वो एक तरीके से इमोशंस में बहुत ज़्यादा आप लोग बहोगे, क्योंकि मैंने कहा कि आपकी जो फर्स्ट डेट रही होगी या जो फर्स्ट मेमोरी रही होगी उसी चीज़ को वो रेप्लिकेट करके आपको थोड़ा सा इस तरीके से करेंगे। चलिए देखते हैं कुछ लव सॉन्ग आपके लिए। गलियां एक विलन का और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए तेरी मेरी बॉडीगार्ड मूवी का। तो इस तरीके गाने जो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके feelings जो है वो आपके लिए फील करेंगे। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी रीडिंग। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं वो आपको किस तरीके से propose करेंगे। आ रहा है यहाँ पे एस ऑफ वॉन्ड्स, शुरुआत अच्छी हुई है। नेक्स्ट आ रहा five of cups, okay. Next आ रहा है हैंगमैन, पाइसेस एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ कप्स और नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स। कुछ और कार्ड्स भी देख लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है six of wands, success. Next आ रहा है judgement beyond illusion, Scorpio energy है। नेक्स्ट आ रहा है three of cups, celebration. Next आ रहा है टू ऑफ कप्स, फ्रेंडलीनेस और नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ कप्स, हीलिंग। तो यहाँ पे जो है इमोशंस बहुत ज़्यादा जो है वो एग्जिस्ट यहाँ पे करते हैं। यहाँ पे जो प्रपोजल है वो तो मैं पहले बताती हूँ, लेकिन आपको मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी कि आपका जो है पास्ट में किसी से रिलेशनशिप रहा होगा और उस साइकिल की या उस रिलेशनशिप की एंडिंग जो है वो बहुत बुरी रही होगी, बहुत ही ज़्यादा कड़वाहट होगी। तो इस वजह से जो है आपके मन में जो व्यूअर है जो देख रहे हैं ये वीडियो, आपके मन में जो है वो अबाउट लव रिलेशनशिप जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी इमेज नहीं होगी, ठीक है। अब हर एक के अलग-अलग एस्पेक्ट होते हैं, हर एक का सोचने का तरीका, हर एक के एक्सपीरियंसेस अलग-अलग होते हैं, इसलिए ये जो सोच है वो बन जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई डाउट नहीं है, लेकिन आपका जो पर्सपेक्टिव है अबाउट लव, अबाउट रिलेशनशिप, वो ये पर्सन चेंज करेंगे।
और ऐसे नहीं कि वो एक दिन में होगा, काफ़ी लंबा समय निकलेगा। मुझे यहाँ पे ये लग रहा है कि आपकी अपने फ्रेंड के साथ ही जो है वो शादी यहाँ पे होगी और आपने ऐसा कुछ भी नहीं सोचा था, ना ही बिल्कुल भी मतलब आपने सोचा होगा कि इमोशंस आएंगे या ये चीज़, ऐसा नहीं है। आप अपनी जो हार्ड शेल है उसके साथ लेकर, ये एक्स्ट्रा मैसेजेस हैं वो मैं बता रही हूँ कि हार्ड शेल है उसको साथ ही जो है वो लेकर चल रहे थे, लेकिन फिर भी जो है आपके मन में ये पर्सन के लिए feelings जो है वो उभर आई होंगी। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपके मन में है, उनके मन में थोड़ी ज़्यादा है। मतलब आप उनके बिना आराम से रह सकते हो, आपके में इतनी स्ट्रेंथ है, लेकिन उसके बावजूद जो है ये पर्सन जो है वो आपको कहीं ना कहीं मोल्ड कर लेंगे, क्योंकि आपके अंदर अभी भी वो जो एक बचपना है या इनोसेंस है या सॉफ्टनेस है वो एग्जिस्ट करती है, लेकिन लोगों के बिहेवियर की वजह से आपने जो है अपने आप को क्लोज्ड ऑफ रख लिया होगा। तो इसमें जो है मुझे ऐसा फील हो रहा है कुछ तीन महीने से तीन साल जो है वो लग सकते हैं आपकी फ्रेंडशिप को इस लेवल तक आने के लिए, ठीक है। अब आते हैं प्रपोजल पे। तो यहाँ पे मुझे ये लग रहा है ये पर्सन बड़ा ही आर्टिस्टिक होंगे, या तो पोएम लिखना या फोटोग्राफी करना या अलग-अलग तरीके से जैसे आ, पेंटिंग बनाना या स्केच बनाना, कुछ इस तरीके की चीज़ होगी जो एक आर्ट फॉर्म होती है, आर्टिस्टिक या क्रिएटिविटी है उस चीज़ में जो है, जैसे मान लीजिए आपने जो है फ्लावर्स हैं, ठीक है, तो उसको जो है ज़रूरी नहीं वो असली फ्लावर्स हो, तो वो जो क्या बोलते थे उसे कि जो वो स्टॉकिंग्स होती थी उससे फ्लावर्स बनाए जाते थे, या फिर जो है अलग-अलग तरीके से जो है वो जो क्या बोलते हैं जो तार होती है उससे बनाए गए, मतलब बड़ा ही क्रिएटिव तरीके के ये पर्सन होंगे। और वो उस चीज़ से जो है, जैसे असली फूल तो हर कोई खरीद के ले आएगा, लेकिन ये पर्सन जो है उसमें एफर्ट्स डाल के अपने हाथों से बना के वो चीज़ पर्टिकुलर कोई भी आर्ट हो सकती है, तो वो चीज़ जो है वो आपको क्रिएट करके देंगे और आप जो है थोड़ा सा शौक भी रहोगे और अपने आप को पीछे भी खींचना चाहोगे। आपका मन कहेगा कि मैं हाँ कह दूं या मैं एकदम से गले लग जाऊं इस तरीके से, लेकिन आप पीछे खींचना चाहोगे। लेकिन ये पर्सन जो है वो आपके इनर चाइल्ड को छुएगा, या मतलब एक तरीके से आपकी feelings को समझेंगे कि आपके अंदर पेन है और उस पेन को जो है काफ़ी हद तक समझेंगे और हर्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है। तो ये चीज़ फ्रेंडशिप से स्टार्ट होगी। ये पर्सन जो है आपको सीधे सीधे जो है वो प्रपोजल शादी के लिए ही देंगे और आप थोड़ा सा मतलब शॉक भी होगे, सकपकाओगे भी, क्योंकि आपके मन में ये रहा होगा कि आप में कोई कमी है या इस तरीके से। अब आते हैं प्रपोजल के ऊपर कि किस तरीके से चीज़ है। बड़ा ही सिंपल तरीके की चीज़ है। यहाँ पे क्रिएटिव ये पर्सन है, तो जहाँ पे भी आप रहते हो या जहाँ पे आप काम करते हो, काम की जगह भी हो सकती है, जैसे आ, कोई कंपाउंड है या लॉबी है, ठीक है, तो वहाँ पे जो है आपके ये जो साथ में काम करने वाले हैं, एक या दो दोस्त हो सकते हैं, तो वो भी जो है उस डिपार्टमेंट में लॉबी में ही जो है वो आपके लिए इस तरीके की चीज़ लेकर आए। और वो जो क्रिएटिविटी है, जैसे मान लीजिए स्केच है या पेंटिंग है, तो उसमें जो है वो लिखा हुआ है और वहाँ पे एक मैरी मी का एक बहुत बड़ा सा आ, क्या कह सकते हैं, कर्टन ले लो या कुछ भी मतलब इस तरीके से कोई बोर्ड होगा मैरी मी लिखा हुआ, तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी लग रही है। और आप जो है वो उस समय थोड़े से भावुक हो जाओगे। ऐसा नहीं है आपने अपनी ज़िंदगी में सक्सेस देखी है या देख रहे हो, लेकिन उसके बावजूद जो है एक रीबर्थ वाली सिचुएशन है, जैसे जजमेंट भी आया यहाँ पे, स्कॉर्पियो वाली एनर्जी है कि आपका वो जो बचपना था या इनोसेंस थी या सॉफ्टनेस थी वो फिर से जो है वो क्रिएट होगी या फिर से जो है वो बनेगी। तो ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है और आप एकदम से हाँ नहीं कहोगे, ऐसा मुझे फील हो रहा है, लेकिन हाँ आपकी आँखों में आँसू आ जाएँगे या फिर जो है आप काफ़ी ज़्यादा भावुक हो जाओगे। तो इस तरीके की चीज़ है और ये पर्सन जो है वो आपके लिए रोमांटिक feelings रखेंगे। बड़ी ही सिंपल सी एनर्जी है आ, कि बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक चीज़ नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा थॉटफुल है, ठीक है। तो ऐसी एनर्जी है और मुझे यहाँ पे ये भी फील हो रहा है कि जो भी स्केच आपका बनाया होगा तो उसमें जो है वो आपके जो भावनाएँ हैं, पॉजिटिव है नेगेटिव है, वो सब चीज़ें जो है उस फोटो में या उस स्केच में दिख रही होंगी। तो ऐसी एनर्जी है और ये पर्सन जो है आपसे काफ़ी डिफरेंट हो सकते हैं, आप इंट्रोवर्ट हो सकते हैं या एक्सट्रोवर्ट हो सकते हैं, उसके बावजूद जो है ये आपके साथ बड़े ही अच्छी तरीके से सिंक्रोनिसिटी में या अलाइनमेंट में आ जाएँगे और आप ना चाहते हुए भी जो है इस पर्सन को आ, हाँ कह दोगे थोड़े समय बाद कि आप जो है उनके साथ दोस्ती रखना चाहोगे सारी ज़िंदगी की। तो इस तरीके से जो है आप शादी के लिए मान जाओगे। तो ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है और ये पर्सन आपके लिए रोमांटिक feelings को जो है वो जनरेट भी करेंगे और आपकी हीलिंग होगी बहुत ज़्यादा। तभी हीलिंग का कार्ड भी आया, किंग ऑफ कप्स वाली एनर्जी है कि हीलिंग है, इमोशंस को जो है कैसे बैलेंस करना है। ये नहीं बहुत प्यार करते हो और बात जो है जो है ज़बान जो है वो इस तरीके से चला रहे हो कि बहुत ही ज़्यादा मतलब रूड तरीके से या बदतमीजी से कोई बात करेगा तो ऐसे व्यक्ति का प्यार होना ना होना एक बराबर है। यहाँ पे ऑपोजिट है, ये पर्सन जो है सच में आपको केयर दिखेगी उनके शब्दों से भी, उनके एक्शन से भी, ठीक है। तो वो जो मक्कारी चालाकी कि मेरा स्वार्थ हो जाए, मैंने कुछ भी बोल दिया कोई फर्क नहीं पड़ता, ये सब नहीं है। तो सेंसिटिव पर्सन ये होंगे। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। यहाँ पे ये आया है, यहाँ पे ये है। यहाँ पे ना मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपके लिए एक फ्रेश एयर की तरीके से ये पर्सन आएँगे, बिल्कुल न्यू चेंज है। आपने कभी भी इस तरीके के लोगों से डील ही नहीं किया होगा या अच्छे लोग कभी ज़िंदगी में देखे ही नहीं होंगे, तो ऐसी एनर्जी है। और ये पर्सन जो है वो आपके लिए एक एंजल की तरीके से साबित होंगे। पहला आ रहा है my beloved, though may be physically apart spiritually we are always united, for love transcend space and time, nothing is missing. और नेक्स्ट आ रहा है give thanks for the blessings of love soon to come your way, know that you deserve to be and have all that your heart truly desires. तो यहाँ पे ईश्वर जो है वो आपसे यही कह रहे हैं कि आपके लिए वो ब्लेसिंग्स आई रही है और आएगी, आप जो डिजर्व करते हो वही आपको मिलना चाहिए। ये नहीं कि किसी ने किसी को किसी भी तरीके से मैनिपुलेट किया या यूज़ किया और आप जो है वो उसी तरीके से रह रहे हो, तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे नहीं है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स।
Star gazing, when you gaze at the star, ये आपकी विश होगी और ये चीज़ जो है वो पूरी होगी। When you gaze at the stars you give yourself fairy focus, your intuition will flow more freely and reveal what you need to know about your situation. तो यहाँ पे यही चीज़ है कि ईश्वर की तरफ से आपके लिए ब्लेसिंग आएगी और आप जो है जो भी चाँद सितारे देख के या रात में कोई बातें करते होगे, ईश्वर से बातें करते हो, अपने आप से बातें करते हो, जैसे भी चीज़ हो, तो वो चीज़ जो है वो आपकी फुलफिल होएगी कि ऐसा भी है। और आपके मन में एक तरीके से डर भी होगा कि ये चीज़ जो है वो सपना तो नहीं है कहीं, और वो सपना नहीं होगा। नेक्स्ट आ रहा है go outside, it's time to go outside, time in to powerful piece of nature wherever you are and feel at one with your habitat. तो जो भी आप रहते हो, जिस घर में, अपार्टमेंट में, सोसाइटी में, उससे थोड़ा बाहर जाओ। जो आपके पर्टिकुलर फ्रेंड्स हैं, एक या दो हैं, तो उनसे थोड़े ज़्यादा जो है वो फ्रेंड्स बनाने की कोशिश करो। बहुत ज़्यादा जो है अपने आप को घुटाना या बहुत ज़्यादा बाउंड्रीज़ में रखना भी सही नहीं है। तो ये चीज़ आपके लिए आ रही है। और ये पर्सन जो है आपको नाइट टाइम में या शाम से रात के समय में ऐसा हो सकता है, जैसे आप ऑफिस से वापस आ रहे हो, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कुछ और मैसेजेस देख लेते हैं उनकी तरफ से। तो पहला आ रहा है लिसन टू your heart, वो चाहते हैं कि आप अपने दिल की सुनो। नेक्स्ट आ रहा है self care, increasing your own wellbeing through self care behaviours. और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए love does not make the world go around, love is what makes the ride worthwhile. तो आपकी लाइफ जो है वो वर्दी लगेगी आपको। अभी तक आप जी रहे हो, खा रहे हो, पी रहे हो, नॉर्मल रूटीन चल रही है, वो अलग बात है, लेकिन आपको अब वर्थ जो है वो लगेगा कि हाँ मुझे जीना चाहिए और मुझे जो है खुशी से जीना है। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है, आपको ये पर्सन एनकरेज भी करेंगे। चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स। यहाँ पे जो है रीबर्थ आ रहा है बहुत अच्छे से। इंट्यूशन जो है वो आपको कहेगी, क्योंकि आपने महसूस कर लिया होगा कि इस पर्सन के मन में आपके लिए feelings है। नेक्स्ट आ रहा डॉग आया, लॉयल पर्सन है और हमेशा जो है वो आपका ध्यान रखेंगे। और बटरफ्लाई आई है, तो वही चीज़ है कि चेंजेस आ रहे हैं, पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं आपकी लाइफ में, आपको घबराना नहीं है। चलिए देखते हैं कुछ लव सॉन्ग आपके लिए। तू मेरी दोस्त है युवराज मूवी का, तो आप लोग फ्रेंडशिप में जो है ये चीज़ करके आप आ जाओगे। और नेक्स्ट आ रहा है दिल झूम, अरिजीत ने गाया। तो कुछ इस तरीके के गाने जो है आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की feelings जो है वो आप लोगों के बीच में रहेगी। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी रीडिंग, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.